वो कहते हैं, प्यार में इंसान क्या क्या नहीं करता। ये एक ऐसी घटना आपके सामने निकल के आ रही है। मैं अपने चैनल पे ज़्यादातर क्राइम की वीडियोस ही लेके आती हूँ, लेकिन आज एक ऐसी वीडियो लेके आई हूँ जो आपको सोचने पे मजबूर कर देगी और हंसने पे मजबूर कर देगी कि एक व्यक्ति ऐसा कैसे कर सकता है। राम राम, नमस्कार, आप देख रहे हैं क्राइम लहर चैनल। आइए जानते हैं सच्ची घटना के बारे में जो कि निकल के आ रही है तेलंगाना प्रदेश से। यहाँ का एक गांव है खानपुर, जहाँ का एक लड़का है अर्जुन, जो कि बहुत ही स्वभाव का चंचल है और बहुत ज़्यादा हंसमुख है और बहुत ज़्यादा उछल कूद करने वाला लड़का है। पढ़ाई में भी वो बहुत होशियार है। तो वो एक लड़की से बातें करता है जिसका नाम है सूर्यकला। वो उससे बहुत प्यार करता है और लगातार चार साल तक उसको डेट करता रहता है, उससे बातें करता रहता है, अच्छे वादे करता रहता है कि मैं सारे वादे निभाऊंगा, ये और वो, वो जो प्यार में बातें होती है वो सब करता रहता है। और वहीं दूसरी तरफ वो एक लड़की होती है उषा रानी, उससे भी यही वादे करता रहता है, प्यार करता रहता है और अपने बात बात पे प्रॉमिस करता रहता है कि मैं जो तुम्हारे साथ वादे कर रहा हूँ ये सबको निभाऊंगा। ऐसे ही करके उनके चार साल निकल जाते हैं। अब बारी आती है शादी की। तो वो जो लड़का है अर्जुन, वो सोचता है कि क्यों ना इन दोनों से शादी कर ली जाए। तो वो जो सूर्यकला है उस लड़की के घर जाता है और उस लड़की का हाथ मांगता है और उनसे कहता है कि मेरे, मैं दो लड़कियों से प्यार करता हूँ, मुझे इन दोनों से शादी करनी है। घर वाले कुछ देर सोचते हैं लेकिन फिर मान जाते हैं क्योंकि लड़का बहुत ही एक्टिव था, पढ़ाई लिखाई में भी होशियार था और काबिल था। फिर वो उषा रानी के घर जाता है और वहाँ से भी उषा रानी का हाथ मांगता है और उसको भी सारी सच्चाई बता देता है। तब पर दोनों परिवार राजी राजी ये सारी चीज़ें मान जाते हैं और एक ही मंडप में दोनों लड़कियों की उस अकेले लड़के अर्जुन के साथ शादी करने के लिए राजी हो जाते हैं, क्योंकि कहते हैं दो तरफा प्यार, लेकिन ये तीन तरफा प्यार था। दोनों लड़कियां उस लड़के को बेहद प्यार करती थी और वो लड़का अर्जुन भी उन दोनों लड़कियों को बेहद प्यार करता था। परिवार वाले भी इतने अच्छे निकले कि उनके प्यार को समझा और उनकी तीनों की एक ही मंडप में सारी रस्म और रिवाज से उनकी शादी कर दी। ये शादी बहुत अच्छे से हो जाती है और ऐसी घटना हमारे सामने निकल के आई, जो कि हमारी घटना निकल के आई थी तेलंगाना प्रदेश से। तो आज भी इस संसार में ऐसे लोग हैं जैसे कि सूर्यकला, जिसने अपने प्यार को एक दूसरी औरत के साथ बांट दिया। और ऐसे ही हम उषा रानी के बारे में कहना चाहेंगे, जिसने अपने प्यार को एक दूसरी औरत के साथ बांट दिया। और सल्यूट करना चाहेंगे हम अर्जुन को, जिसने लोग तो एक एक पत्नी के बाद के वजह से ही बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, लेकिन ये दो दो पत्नियों को झेलेगा। चलिए, ऐसी कहानी भी हमारे सामने हो जाती हैं। ये कहानी बिल्कुल सच है। अगर आप इसको देखना चाहें तो आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ध्यान रखिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि मेरी ये जो वीडियो है, जो कुछ लड़के होते हैं जिनको दो दो लड़कियाँ, दो दो शादियाँ करने का, उनको तो बहुत ही अंदर से खुश कर देने वाली कहानी है। तो ध्यान रहे, ध्यान रखें, धन्यवाद।